Hello everyone and welcome to GATE Academy and Job Junction. आज के वीडियो में जो जॉब अपडेट हम लेकर के आए हुए हैं वो Texas Instruments की तरफ से लाया गया है स्टूडेंट। तो बने रहिए वीडियो के अंत तक, क्योंकि पूरी इंफॉर्मेशन इस जॉब अपडेट रिलेटेड मिलेगी आपको इस वीडियो में। और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा हमारे चैनल, क्योंकि हम ऐसे जॉब अपडेट्स लेकर के आते रहते हैं स्टूडेंट। और हमारी टेलीग्राम लिंक और LinkedIn पेज दोनों ही दोनों एक्टिवेटेड है स्टूडेंट, तो जाइए हमें वहां पर भी फॉलो कीजिए और डेली जॉब अपडेट्स पाइए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो स्टूडेंट जो जॉब रोल लेकर के आई हुई है Texas Instruments यहाँ पर, वो एनालॉग एंड digital Engineer की जॉब रोल रहने वाली है। और अगर मैं बात करूं यहाँ पे आप कितना पैकेज एक्सपेक्ट कर सकते हो, तो यार बहुत ही शानदार पैकेज भी लेकर के आई हुई है Texas Instruments. यहाँ पे 32.16 एलपीए का यहाँ पे आपको पैकेज देखने को मिलेगा, जिसमें यहाँ पे cash plus equity plus benefits आपको मिलेगा। यहाँ पर अगर मैं बात करूं कि रजिस्ट्रेशन कब से स्टार्ट हो रहा है, तो ये रजिस्ट्रेशन तो अभी ऑनगोइंग है और ट्वेंटी थर्ड ऑफ जून से ये चालू हो चुका है स्टूडेंट। अगर बात करें अपन क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पे, तो यहाँ पे यार दिया गया हुआ है कि अगर आपका जो बैच है वो 2020, 2021 और 2022 का है तो आप यहाँ पर एलिजिबल। और जो आपका जो ब्रांच होगा, जो आपकी इंजीनियरिंग की डिग्री होगी वो चाहे बी होगी या बीटेक की होगी, तो आपका जो ब्रांच होना चाहिए वो इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स या इन्हीं से कोई रिलेटेड फील्ड का होना चाहिए स्टूडेंट्स। यहाँ पर अगर हम बात करें कि यार टेस्ट का पैटर्न कैसे होने वाला है यहाँ पर, तो यहाँ पे यार एक ऑनलाइन टेस्ट होगा जिसमें एक कंपलसरी टेस्ट होने वाला है और एक से दो यहाँ पर टेक्निकल टेस्ट भी होने वाला है कंपनी के तरफ से। तो यार यहाँ पर जो कंपलसरी टेस्ट है वो मैं बता दूं, एक प्रकार वो एप्टीट्यूड सेक्शन है यहाँ पे, जहां पे आपको 20 क्वेश्चंस दिए जाएंगे कंपनी के तरफ से और आपको वो सॉल्व करके देना पड़ेगा। इसके अलावा जो टेक्निकल राउंड जो होने वाला है यहाँ पे, जो टेक्निकल टेस्ट होगा यहाँ पर, उसमें एनालॉग के 20 क्वेश्चंस रहेंगे और डिजिटल के 20 क्वेश्चंस रहने वाले हैं यहाँ पर। और minimum 1 technical section and maximum 2 technical section को आपको यहाँ पे अटेम्प्ट करना है। और यार जो एग्जाम का यहाँ पे ड्यूरेशन होने वाला है स्टूडेंट्स, यहाँ पे अगर आप सिर्फ एक टेस्ट के लिए यहाँ पे ऑप्ट करते हैं, वो भी एक टेक्निकल टेस्ट के लिए, तो यहाँ पे आपका जो एग्जाम का ड्यूरेशन होगा वो 90 मिनट्स का रहने वाला है। और अगर आप यहाँ पे दो टेक्निकल टेस्ट के लिए अगर ऑप्ट करते हैं तो आपका जो एग्जाम का ड्यूरेशन होने वाला है वो 135 मिनट्स का रहेगा स्टूडेंट। यहाँ पर अगर बात करें अपन की यहाँ पे यार कि क्या सिलेक्शन का प्रोसेस रहने वाला है, तो यहाँ पे दिया गया है कि यार सबसे पहले आपको रजिस्टर करना है, फिर आपको इसी में टीआई प्रिपरेशन मटेरियल मिल जाएंगे। आप इसी पेज में जॉब डिस्क्रिप्शन भी देख सकते हैं स्टूडेंट कि एनालॉग का कैसा जॉब डिस्क्रिप्शन है और डिजिटल का जॉब डिस्क्रिप्शन कैसे रहने वाला है। और जो अप्लाई करने की लिंक है स्टूडेंट्स वो आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो जाइए और इस अपॉर्चुनिटी के लिए अप्लाई करिए यहाँ पर। और आपको कुछ भी डाउट हो तो हमें कमेंट करके पूछिए स्टूडेंट।
Texas Instruments बहुत ही शानदार कंपनी है, अगर कोई अपना करियर स्टार्ट करना चाहता है और 2022 बैच तो जरूर अप्लाई करिए। यहाँ पर एनालॉग एंड digital Engineer के रोल में यहाँ पे आई हुई है Texas Instruments यहाँ पर। तो जाइए स्टूडेंट्स और इस अपॉर्चुनिटी के लिए अप्लाई करिए। और वीडियो पसंद आया स्टूडेंट्स तो लाइक करिए, हमारा वीडियो शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ जो ऐसे job updates यहाँ पे देख रहे हैं, और सब्सक्राइब करना ना भूलिए हमारे चैनल, क्योंकि हम ऐसे job updates लेकर के आते रहते हैं। Thank you so much.